राम नगरी अयोध्या में भगवान राम का भव्य मंदिर बनाय जा रहा है जिसकी देश ही नहीं दुनिया में भी चर्चाए हैं वह जिस तरीके से मंदिर को बनाय जा रहा है वो वाकी काबिल इतारिफ है हम आपको मंदिर के 20 विशेष्टा इंटा देते हैं जो श्री राम जन्मभूमी तीर दिशेद्री ट्रस्ट ने एक्स परसा जगी है पहली विशेष्टा है मंदिर परफपरागत नागर शैनी में बनाय जा रहा है दूसरे विशेष्टा मंदिर की लंबाई 380 फीट चोड़ाई 250 फीट और उचाई 161 फीट रहेगी तीसरी बात ये है कि सौथी खास्यत के बात करें तो मुख्य गर्प ग्रह में प्रभू श्री राम का बाल रूप यानि श्री राम लला सरकार का विग्र होगा और प्रथम तल पर श्री राम दरबार होगा वहीं पांचवी विशेष्टा है कि मंदर में पांच मंदप होंगे गृत्य मंदप, वहीं छटी विशेष्टा की बात करें तो वो भी काफी अच्छी हैं बदा दे की खंबो दिवारों में देवी देटा और देवांगनाओं की मूर्तिया उगेरी जा रही हैं साथवे विशेष्टा है कि मंदर में प्रवेश पूर्वी दिशा से 32 सीडिया चड़कर सेंह द्वार से हुगा आठवे विशेष्टार दिव्यांग जनू और विद्धों के लिए है दिव्यांग जनू और विद्धों के लिए मंदर में रैंप और लिफ्ट की विवस्था रहेगी वही नौवी खास्यत है कि मंदर के चारों और आयताकार परकोटा रहेगा चारों दिशाओं में इसकी कुल लंबाई 732 मीटर और चोड़ाई 14 फीट रहेगी दफ़ी खास्यत भी आपको बता दे कि परकोटा की चारों कोनों पर सूरे देव, माभगवती, गड़पती और भगवान शिफ को समर्पित चार मंदरों का नमाण होगा उत्तरी भुजा में मा अन्यपूर्णा, डक्षनी भुजा में हनुमार जी का मंदर रहेगा ग्यारवी खास्यत भी काफी सराहिये हैं मंदर के समीफ पौरानिक काल का सीता कूप प्रद्दमान रहेगा बारवे विशेष्टा भी काबिले तारीफ है मंदर परिसर में प्रस्तावत अन्य मंदर, महश्री वालमिके, महश्री वशष्ट, महश्री विश्वामित्र, महश्री अगस्त, निशाद राज, माता शबरी और रिशी पतनी देवी अहिया को समर्पित होंगे मंदर की तेरवी विशेष्टा है कि दक्षन पश्षिमी भाग में नवरत्न खुबेर तीला पर भगवान शिप के प्राचीर मंदर का जिन्यों द्वार किया गया है और वहीं जटाईयों प्रतेमा की स्थापना की गई है चौधवे विशेष्टा है कि मंदर में लोहे का प्रयोग नहीं हो रहा धर्दी के उपर बिलकुल भी कंक्रेट नहीं है पंदवे विशेष्टा है कि मंदर के नीचे 14 मीटर मोटी रोलर कॉम्पैक्टिट कंक्रेट बिछाए गई है इसे कृत्रिन चटान का रूप दिया गया है सोलेवे विशेष्टा भी काफी सरानिये है दरसल मंदर को धर्दी की नमी से बचाने के लिए 21 फीट उची प्लेंथ क्रेनाइट से बनाए गई है सत्रवी खासियत है कि मंदर परिसर में स्वतंद्र रूप से सीवर ट्रीट्मेंट प्लांट, वाटर ट्रीट्मेंट प्लांट, आगनी शमन के लिए जल व्यवस्था तथा स्वतंद्र पावर स्टीशन का निर्मान किया गया है ताकि बारीस संसादुनों पर नियूंटम निर्भरता रही अठारवी विशिष्टा है कि 25,000 शमता वाले एक दर्श नार्थी सुविधा केंद्र का निर्मान किया जा रहा है जहां दर्श नार्थियों का समान रखने के लिए लौकर और चिकित्सा की सुविधा रहीगी 19-वी विशिष्टा है कि मंदिर परीसर मेर्स नानगार, शौचाले, वोश पीसिन, उपन टैप्स आदी की सुविधा भी रहेगी 20-वी विशिष्टा है कि मंदिर का निर्मान पूर्ण तया भारतिय परंपरान उसार स्वदेशी तक्नीक से किया जा रहा है परेवरण जल संदक्षन पर विशिष ध्यान दिया जा रहा है कुल 17 एकर शेत्र में 17 प्रतिशक्त शेत्र सदाहरित रहेगा अब ऐसे ना सर्फ भगवार के दिवे दर्शन लेंगे वही शद्धालूं मंदिर की खूपसूर्थी देखकर भी चकित रह जाएंगे मंदर का भव्य निर्मान ना सर्फ संदों के लिए महत्वपूर्ण है बल्कि पूरे सनातन के लिए करफी बात है वही अब सभी के जहन में एक ही आस है वो है रांदला की प्रांट प्रतिष्ठा